बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to Shamsi kitchen. आज हम बनाने जा रहे हैं कटलेट, जिसकी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ये आलू है आधा किलो बॉयल हुए हुए, ये प्याज है चॉप हुई हुई, एक घट्टी धनिए की और ये दस हरी मिर्च है, हाफ़ टी स्पून कुटी हुई लाल मिर्च, एक चम्मच चाट मसाला, आप लीमू भी ले सकते हैं आपकी मर्ज़ी, गरम मसाला half tea spoon half tea spoon पिसी हुई लाल मिर्च, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर और हस्ब ज़ायका नमक। और ये मैदा है और ये ब्रेड क्रम, मैदा हमने कोटिंग के लिए रखा है। अब हम आलू को कद्दूकश कर लेंगे, सारे आलू को ग्रेट कर लेंगे मतलब। ये अच्छी तरह से ग्रेट हो गए हैं। अब जो मैंने आपको मसाले बताए थे इसमें वो पूरे मसाले डालेंगे। मसाले डाल लिए हैं हमने। अब हम इसमें ब्रेड क्रम भी डालेंगे आधा। अब हम इसको मिक्स करेंगे अच्छे तरीके से। मिक्स हो गया है अच्छे तरीके से। अब हम इसके कटलेट्स बनाएंगे। ये हम कटलेट्स बना रहे हैं, अब देखें। ये कटलेट्स बन चुके हैं और वो जो मैदा था उसके अंदर पानी डाला है और कुटी हुई लाल मिर्च, नमक हस्ब ज़ायका। और आपने इसे थिक रखना है, ज़्यादा पानी वाला नहीं करना। अब इसको कोट करेंगे इसमें, पहले मैदे में डालेंगे फिर ब्रेड क्रम ऊपर लगाएंगे। ऐसे हमने पूरे तैयार कर लेना है, एक एक करके। पूरे तैयार हो गए हैं। ऑयल गरम हो गया है, इसमें हम डाल लेंगे। और एक बात याद रखिएगा, इसे ज़्यादा ब्राउन नहीं करना, लाइट ब्राउन, ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं कर देना इसको। माशाल्लाह से देखें बहुत अच्छे लग रहे हैं। देखिए मैंने जैसे लाइट ब्राउन किया ना, आपने भी वैसे ही करना।
इंशाल्लाह हम नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलेंगे। हमारे प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करें। और ये देखें हमारी कटलेट्स तैयार हैं। कितने शानदार, मज़ेदार लग रहे हैं। मैं आपको तोड़ के दिखा देती हूँ। और ये केचप के साथ खाने का तो बिल्कुल अलग ही मज़ा ये देखें, केचप में डाल के। अल्लाह हाफिज़।